नमस्कार बच्चों। तो बच्चों, हम आरंभिक नगर वाला जो हमारा अध्याय चल रहा था उसका हम दूसरा भाग लेकर के उपस्थित हैं। अब हम आरंभिक नगर का जो बाकी का बचा हुआ हिस्सा था अब हम उसको इस वीडियो में करेंगे। बच्चों, आपको पता ही है कि कुछ चीज़ों को बनाने के लिए कुछ अन्य चीज़ों की भी ज़रूरत पड़ती है, जिसे कच्चा माल कहते हैं। और ये जो कच्चा माल है वो प्राकृतिक रूप से भी मिलता है और उसका उत्पादन भी होता है। जैसे किसानों द्वारा पैदा किए गए कपास को कच्चा माल कहते हैं, जिससे बाद में कपड़ा बनाया जाता है। लेकिन तांबा, लोहा, सोना, चांदी जैसे बहुमूल्य पदार्थों को वे दूर-दूर से लेकर आते थे। जैसे तांबे का आयात राजस्थान की जो तांबे की खानें होती थी खेतड़ी में, वहाँ से मंगवाया जाता था। ओमान से भी तांबे का आयात होता था। ओमान एक देश का नाम है। टिन का आयात आधुनिक ईरान से होता था। सोने का आयात आधुनिक कर्नाटक से होता था और बहुमूल्य पत्थर गुजरात, ईरान और अफगानिस्तान से मंगवाया जाता था। हमने देखा कि वहाँ रहने वाले लोग शिल्पकारी का काम कर रहे हैं, अलग-अलग हथियार बना रहे हैं, आभूषण बना रहे हैं। वे सभी पैसा तो कमा रहे हैं, पर खाने के लिए किसी चीज़ का उत्पादन नहीं कर रहे। अब हम ये देखेंगे कि जो लोग नगरों में रह रहे थे उनके लिए भोजन की व्यवस्था कैसे होती थी। जो लोग गांव में रहते थे वे अनाज उगाते थे और जानवर पालते थे। किसानों द्वारा उगाया गया अनाज ही शहर के लोगों को दिया जाता था। हड़प्पा के लोग गेहूं, जौ, दालें, मटर, धान, तिल और सरसों उगाते थे। सिंचाई के लिए पानी का संचय किया जाता था। समय पड़ने पर उसी पानी का प्रयोग किया जाता था। हड़प्पा के लोग गायें, भैंस, भेड़, बकरियां पालते थे। मछलियां पकड़ना और हिरन जैसे जानवरों का शिकार करना भी उनका पेशा था। इस तरह शहर के लोगों के लिए भोजन की व्यवस्था की जाती थी। अब हम गुजरात में हड़प्पा कालीन नगरों का सूक्ष्म निरीक्षण करते हैं। गुजरात के कच्छ के पास एक नगर बसा था धोलावीरा।
इस शहर की विशेषता यह थी कि ये तीन भागों में बंटा हुआ था। आपको पता ही है कि हड़प्पा कालीन ज़्यादातर नगर दो भागों में ही बंटे होते थे, परंतु धोलावीरा तीन भागों में बंटा हुआ था। इसके हर हिस्से को पत्थर की दीवारों से घेरा गया था। इसके अंदर जाने के लिए ऊंचे ऊंचे प्रवेश द्वार थे। इस नगर में एक खुला मैदान भी था, जो शायद लोगों के इस्तेमाल के लिए बनाया गया था। यहाँ सार्वजनिक आयोजन होते थे। यहाँ पर मिले अवशेषों में हड़प्पा लिपि के बड़े बड़े अक्षरों को पत्थरों पर खुदा हुआ पाया गया है। यह एक अनोखा अवशेष है। गुजरात की साबरमती की एक उपनदी के किनारे बसा लोथल नगर एक ऐसे स्थान पर बसा था जहाँ कीमती पत्थर जैसा कच्चा माल आसानी से मिल जाता था। इस नगर में एक भंडार गृह भी था। इस भंडार गृह में कई मोहरें मिली थी। साबर नदी के पास समुद्र भी था। यहाँ बंदरगाह भी था। जहाज़ों के द्वारा सामान को एक जगह से दूसरी जगह पर पहुँचाया जाता था। जब किसी सामान को दूसरी जगह भेजा जाता है तो उस पर कुछ पता लिखा जाता है ताकि पहचान हो सके। इन मुहरों का प्रयोग सामान से भरे उन डिब्बों या थैलों पर पहचान करने के लिए किया जाता है। थैले को बंद करके उनके मुहाने पर गीली मिट्टी लगाई जाती है, उस पर मोहर लगाते हैं, इसे मोहरबंदी कहते हैं। बच्चों, ये जो हड़प्पा सभ्यता थी लगभग एक हजार साल तक चलती रही। अचानक पता नहीं क्या हुआ कि एक हजार साल के बाद ये जो सभ्यता थी धीरे धीरे पतन की ओर जाने लगी। आखिर इसके पतन के क्या कारण थे, आइए अब हम उस पर प्रकाश डालते हैं। लगभग उनतालीस सौ साल पहले एक बदलाव देखने को मिला। अचानक लोगों ने इन शहरों को छोड़ दिया। जो कच्चा माल आयात होता था वो चीज़ें आना कम हो गई। सड़कों पर नालियाँ बंद हो गई। जो नालियाँ टूट गई थी उनकी मरम्मत नहीं होती थी। इस वजह से सड़कों पर कचरे के ढेर लग गए। जल निकास प्रणाली नष्ट हो गई। पुरानी इमारतें टूट गई। लोगों ने झुग्गी झोपड़ी बनाकर रहना शुरू कर दिया। कुछ भी योजना से नहीं हो रहा था। ऐसा लग रहा था कि लोगों ने रहना बंद कर दिया है। कुछ लोग बताते हैं कि तालाब और नदियाँ सूख गई थी, जिस कारण लोगों का रहना मुश्किल हो गया था।
कुछ लोग बताते हैं बाढ़ आ गई थी, जिस कारण लोगों को अपना घर छोड़ना पड़ा था। जंगलों का विनाश हो गया था। ईंटें बनाने के लिए लकड़ी की ज़रूरत होती है, परंतु ईंधन ना होने के कारण उन्हें सब छोड़ना पड़ा। शासकों का नियंत्रण समाप्त हो गया था। इसकी वजह से युद्ध जैसे हालात बने होंगे। आधुनिक पाकिस्तान के सिंध और पंजाब की बस्तियाँ उजड़ गई थी। लोग नई जगह पर जाकर रहने लगे थे। इसके लगभग 1400 साल बाद नए नगरों का विकास हुआ। तो देखा बच्चों आपने किस तरह हड़प्पा की सभ्यता का विकास हुआ और इतनी योजना के साथ विकसित एक बड़ी सभ्यता आज अपनी पहचान खो बैठी है। जिस तरह से इस शहर को बनाया गया था, उस समय में ये अपने आप में अद्भुत है। साधनों का अभाव, ज्ञान का अभाव होते हुए भी इस तरह किसी सभ्यता को विकसित करना बहुत बड़ी बात है। इसी तरह की पुराने अवशेष या पुरानी इमारतों को देखकर हमें उसके बारे में जानने की उत्सुकता होती है। जब हम इन इमारतों की देखभाल नहीं करते तो वे एक खंडहर का रूप ले लेती हैं। तो हमारा ये फ़र्ज़ बनता है, हमारा ये कर्तव्य बनता है कि हम ये जो खंडहर हैं, जो ऐतिहासिक इमारतें हैं, उनकी देखभाल करें, क्योंकि ये हमारे लिए विरासत हैं। हम भी देखते हैं इसको, हमारे से पहले आने वाली पीढ़ियों ने भी इनको देखा और बाद में आने वाली पीढ़ियाँ भी इनको देखेंगी। तो इसलिए हम सबको, इन सबको, इन इमारतों को संभाल करके रखना बहुत ही ज़रूरी हो जाता है। और बच्चों, अब हम संसार के एक विशेष अजूबे के बारे में जानेंगे और वो अजूबा है मिस्र के पिरामिड। लगभग पाँच हजार साल पहले मिस्र में शासन करने वाले राजाओं ने सोना, चांदी, हाथी दांत, लकड़ी और हीरे जवाहरात लाने के लिए अपनी सेनाएँ दूर दूर तक भेजी। इन्होंने बड़े बड़े मकबरे बनवाए जिन्हें पिरामिड के नाम से जाना जाता है। प्राचीन मिस्र में मनुष्यों को जलाने की प्रथा नहीं थी। वे शवों को ऐसे ही दफना देते थे। वे मानते थे जीवन मरने के बाद भी चलता रहता है।
राजाओं के मरने पर उनके शवों को इन्हीं पिरामिडों में दफनाकर सुरक्षित रखा जाता था। इन शवों को मम्मी कहा जाता है। उनके शवों के साथ साथ खाने पीने की चीज़ें, कपड़े, गहने, हथियार, जानवर और कभी-कभी तो उनके सेवक सेविकाओं को भी दफना दिया जाता था। वहाँ जनता राजा को देवता के रूप में मानती थी। उनको लगता था मरने के बाद राजा अन्य देवताओं से मिलेगा। इस परंपरा को देखते हुए मिस्र में सबसे ज़्यादा धन दौलत खर्च किया जाता था। तो बच्चों, क्या आपको लगता है कि क्या ये परंपरा सही थी? नहीं, ये देखा जाए तो अंधविश्वास से भरी परंपरा थी, ऐसा लोगों का भ्रम ही था। लेकिन इन पिरामिडों को देखकर हैरानी जरूर होती है कि कैसे आधुनिक मशीनों के बिना इतने बड़े-बड़े पत्थरों को इतनी ऊंचाई पर पहुंचाया गया था। तो बच्चों, आज हमने हड़प्पा सभ्यता के बारे में पढ़ा। आपको पता ही है कि हड़प्पा इसका क्यों नाम दिया गया, क्योंकि सबसे पहले इस नगर की खुदाई हुई थी। फिर हमने कैसे पढ़ा कि वहाँ पर विभिन्न प्रकार के और भी नगर थे, उनके जो नगरों की विशेषताएं थी उनके बारे में देखा हमने। वहाँ पर जो शिल्प थे वहाँ पर पाए जाते थे, वहाँ पर जो कृषि होती थी उसके बारे में पढ़ा। फिर अंत में हमने ये भी जानने का प्रयास किया कि ये जो हड़प्पा सभ्यता थी कैसे उसका पतन हुआ। अब जब हम ये बात करते हैं कि जब हम पुराने खंडहरों को देखते हैं या पुरानी किसी इमारत को देखते हैं और लोग उसको लंबे समय तक याद रखें और आने वाले पीढ़ी जो है वो भी उसको देख सके, तो इसलिए हमारा सबका ये फ़र्ज बनता है, कर्तव्य बनता है कि हम इस प्रकार के जो खंडहर हैं या जो इमारत है जिसका ऐतिहासिक महत्व है उसको हम संभाल करके रखें, ताकि आने वाली पीढ़ियां भी उसका भरपूर आनंद उठा पाएं और उनका जो प्राचीन इतिहास है उसके बारे में जानकारी प्राप्त कर सकें। अब हमने क्या जाना, क्या पढ़ा, क्या समझा है, उसको हम प्रश्न उत्तर के माध्यम से थोड़ा समझने का प्रयास करेंगे। पुरातत्वविदों को कैसे ज्ञात हुआ कि हड़प्पा सभ्यता के दौरान कपड़े का उपयोग होता था? ये बहुविकल्पी प्रश्न है, आपको सही उत्तर बताना है। पहला इसका जो ऑप्शन है, अनुमान लगाया जाता था, कपास की खेती होती थी, मूर्तियों और कुछ चीज़ों पर कपड़े के अवशेष मिले। तो अगर हम तीनों विकल्प देखते हैं तो हमें जो तीसरा विकल्प है वो सही लग रहा है कि मूर्तियों और कुछ चीज़ों पर कपड़े के अवशेष मिले।
अब हम दो जोड़े हैं, उनका हमने सुमेल करना है। एक तरफ है तांबा, सोना, टिन, बहुमूल्य पत्थर और दूसरी तरफ है गुजरात, अफगानिस्तान, राजस्थान, कर्नाटक। यानी अगर हम बात करें तो ये धातुएं हैं या अन्य चीज़ें हैं, ये हमने देखना है कि सिंधु घाटी के लोग इनको कहाँ से मंगवाते थे। तो जब हम तांबे की बात करते हैं तो हमें पता ही है वो हम राजस्थान से, वहाँ पे जो खेतड़ी की कह सकते हैं खाने हैं, वहाँ से सिंधु घाटी के लोग तांबा मंगवाते थे। और जो सोना था वो दक्षिण भारत में जो स्थित राज्य है कर्नाटक, वहाँ से मंगवाया जाता था। और जो टिन है वो एक देश है अफगानिस्तान, वहाँ से मंगवाया जाता था। और जो बहुमूल्य पत्थर हैं वो पास में से ही जो गुजरात का समुद्री तट था वहाँ से मंगवाया जाता था। और फिर एक बहुविकल्पी प्रश्न है, हड़प्पा के लोगों के लिए धातुएं, लेखन, पहिया और हल क्यों महत्वपूर्ण थे? पहला ऑप्शन है आभूषण और औजार बनाने के लिए, लिपिक मुहरों पर लिखते थे, सामान ले जाने और खेती करने के लिए। तो अगर हम बात करें तो ये सारी चीज़ें ही होती थी, तो इसका मतलब जो चौथा विकल्प है उपरोक्त सभी, तो ये आंसर सही है। आइए अब हम चर्चा करें। अब कुछ सवालों का जवाब देने के बाद उन पर चर्चा करके अपने विचार बताएं। इस अध्याय में टेराकोटा से बने खिलौनों की सही सूची बताओ। हल, पहिए की गाड़ी और मिट्टी के जानवर। नंबर दो, बल्ला, मिट्टी के बर्तन। नंबर तीन, मूर्ति, फूलदान और बाट। तो अगर हम बात करें तो हमें जो पहले वाला नंबर एक है का ऑप्शन है वो सही लग रहा है। हल, पहिए की गाड़ी और मिट्टी के जानवर जो थे वो टेराकोटा से बने हुए खिलौने होते थे। अगला प्रश्न है, हड़प्पा के लोगों की भोजन सामग्री की सूची बनाओ। आज इनमें से तुम क्या-क्या खाते हो? निम्नलिखित सूचियों में से सही सूची को चिन्हित करें। तो तीन सूचियां दी गई हैं, सूची का, सूची क ख और सूची गा। सूची का में दिया गया है गेहूं, जौ, दालें, मटर, धान, तिल, चावल और सरसों। और सूची खा में गेहूं, मटर, घी, ब्रेड, अचार, मांस, तिल और सरसों। और सूची गा में गेहूं, जौ, अंडे, पास्ता, राई, चना और सरसों।
तो अगर हम बात करें तो हम हमारा जो उत्तर होगा वो सूची का होगा, क्योंकि गेहूँ, जौ, दालें, मटर, धान, तिल, चावल और सरसों हड़प्पा के लोगों के भोजन की सामग्री में शामिल किया जाता था। आज के समय में भी हम इन सभी चीज़ों का इस्तेमाल करते हैं। इनमें से गेहूँ, दालें, मटर और चावल को तो सभी लोग इस्तेमाल करते हैं। आओ करके देखें। अपने शहर या गाँव की तीन महत्वपूर्ण इमारतों का ब्यौरा दो। क्या वे बस्ती के महत्वपूर्ण इलाके में बनी हैं? इन इमारतों का उपयोग किस लिए किया जाता है? बच्चों, अपने शहर की कोई तीन इमारतों के बारे में बात करें। आपको बताना है वे कहाँ हैं और उनका क्या-क्या उपयोग है। आज हम जिस शहर की तीन इमारतों का जिक्र करेंगे उसे नवाबों का शहर कहते हैं। शायद आपको ये जानकर अंदाज़ा लग गया होगा कि हम किस शहर की बात कर रहे हैं। इस शहर की पहली इमारत को देखकर पहचानो और बताओ। इस इमारत का नाम बताओ। क्या है ये? संग्रहालय है, साइंस सिटी है या नेशनल पार्क है? हाँ, ये साइंस सिटी है। ये कहाँ स्थित है? मीरगंज, पीरगंज या अलीगंज? हाँ, ये कहाँ है? अलीगंज में स्थित है। इसका क्या क्या उपयोग है? पुस्तक पढ़ने के लिए, विज्ञान और ब्रह्मांड की जानकारी के लिए या घूमने के लिए? बिल्कुल सही बताया आपने, ये विज्ञान और ब्रह्मांड की जानकारी के लिए है। इस शहर की दूसरी इमारत को जाने। चित्र में ये क्या है? यह लखनऊ का प्रसिद्ध, सही ऑप्शन बताएँ, मीनार है, घंटाघर है या कुतुब मीनार है? बिल्कुल सही, ये लखनऊ का घंटाघर है। यह भारत का सबसे खाली स्थान है, आपने बताना है। सबसे घंटाघर है, ऊंचा है, छोटा है या पतला है? हाँ, ये भारत का सबसे ऊंचा घंटाघर है। इसकी ऊंचाई खालिस्तान मीटर है। कुछ आपको ऑप्शन दे रहे हैं, 215 मीटर है, 224 मीटर है या 221 मीटर है? हाँ, इसकी ऊंचाई 221 मीटर है। लखनऊ शहर की तीसरी इमारत को देखते हैं। इस इमारत का क्या नाम है?
चलो ऑप्शन देते हैं। इमामबाड़ा, मस्जिद, दरगाह। हाँ, ये इमामबाड़ा है, इसको बड़ा इमामबाड़ा के नाम से भी जाना जाता है। ये तीनों इमारत ऐतिहासिक स्थल हैं जिनको देखने दूर से लोग आते हैं। लखनऊ उत्तर प्रदेश की राजधानी भी है। तो बच्चों, आपको हड़प्पा की कहानी और उसके जो अभ्यास के प्रश्न हैं वो समझ आए होंगे। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।